हेलो एवरीवन, तो आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में अपन डिस्कशन करने वाले हैं कुछ चीज़ों को लेके, ठीक है, जो कि आपको दिख रहा होगा एक Profitable स्ट्रेटजी, ठीक है, smart money concept के बारे में, जिसमें सारी चीज़ें अपन प्रॉपरली डिस्कशन करेंगे, सारी चीज़ों के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो वीडियो आपको कंप्लीट देखना है, इसमें इंटरनल एक्सटर्नल स्ट्रक्चर के बारे में जानेंगे, आईडीएम क्या होता है, लिक्विडिटी क्या होता है, अनमिटिगेट ब्लॉक्स क्या होते हैं, ऑर्डर ब्लॉक क्या होता है, एफवीजी वगैरह क्या होते हैं, वो सारी चीज़ों के बारे में अपन जानने वाले हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है कि आपका जो मार्केट है, ठीक है, उसका सिनेरियो मैं आपको बताता हूँ। ये जो सारा डिस्कशन यहाँ पे आपको दिख रहा है ये होगा 15 मिनट में, देन अपन आवरली पे शिफ्ट होंगे आफ्टर दैट, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मार्केट क्या करता है कि मार्केट जो यहाँ से स्टार्ट होता है, ठीक है, ये मार्केट का एक पॉइंट है जहां से मार्केट स्टार्ट होके थोड़ा सा अप जाता है, एंड अप जाने के बाद मार्केट क्या करता है, करेक्शन करने के लिए थोड़ा सा नीचे आता है, ठीक है। हमेशा मार्केट कभी भी डायरेक्टली ऐसे शूट नहीं करेगा आपका, वो सिर्फ न्यूज टाइम पे करेगा और कोई सिनेरियो नहीं होगा ऐसा, ठीक है। तो आपका मार्केट अप गया, देन उसके बाद क्या हुआ कि मार्केट अगेन यहाँ से थोड़ा सा डाउन आया, देन अगेन अप लिया। अब क्या हुआ कि मार्केट अगेन जब बाई साइड गया, ठीक है, तो मार्केट ने क्या किया, एक पॉइंट ऑफ टाइम पे वापस नीचे आने का सोचा, ठीक है। हो सकता है यहाँ पे कोई ऑर्डर ब्लॉक हो। अब ऑर्डर ब्लॉक क्या होता है, लास्ट के वीडियोस मेरा आप जाके देख लीजिए, अगर आप नहीं जानते ऑर्डर ब्लॉक क्या होता है तो आपको समझने में थोड़ा इजी हो जाएगा, ठीक है। तो मार्केट ने यहाँ क्या किया कि जो 15 मिनट टाइम फ्रेम है उसके अंदर मार्केट ने यहाँ पे क्या किया कि लास्ट वाला जो लो था, इधर जो मार्केट ने लास्ट लो बनाया था उस लो को ब्रेक कर दिया, ठीक है। अगेन रिपीट कर देता हूँ, जब भी आपका मार्केट अप साइड में जाता है और अप साइड में जाते जाते थोड़ा सा डाउन आता है, या लास्ट वाले लो को जब मार्केट लेता है तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे जो भी चीज होगी उसको बोलते हैं आईडीएम। शॉर्ट फॉर्म में लिखा गया inducement, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा inducement क्या होता है। जब भी आपका मार्केट अप साइड में जाता है, मार्केट ऐसे भी जाएगा, थोड़ा ऐसे आएगा, थोड़ा ऐसे जाएगा, कुछ इस तरीके से चलेगा। देन मार्केट जब भी ये रिसेंट वाला लो ले लेगा, ठीक है, आप इसको चाहे 4 ओवर पे देखो, चाहे 5 ओवर पे देखो, चाहे 1 मिनट पे देखो, चाहे 5 मिनट पे देखो, कैसे भी आप देखो, जब भी आपका मार्केट रिसेंट वाला जो पुल बैक होगा, अगर वो पुल बैक आप, आपको अच्छे से देखना आता है, देन उसको मार्केट ले लेता है, तो वो क्या होगा, आपका inducement कंफर्म हो जाएगा। अब जब आईडीएम inducement कंफर्म हो जाता है तो ये जो पॉइंट रहता है ये आपका हाई कंफर्म हो चुका। अब यहाँ से मार्केट की प्रोबेबिलिटी है कि 50% या तो मार्केट जो है आपका अपसाइड में जाएगा यहाँ से, और 50% प्रोबेबिलिटी है का तो मार्केट आपका डाउन साइड में जाएगा यहाँ से, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा ये, ठीक है। आगे चलते हैं।
अब यहाँ क्या हुआ कि मार्केट जैसे ही डाउन आता है, डाउन आने के बाद में यहाँ पे क्या हुआ कि मार्केट ने यहाँ से पीछे से लिक्विडिटी कलेक्ट की। लिक्विडिटी क्या होती है कि आपका मार्केट कभी भी अगर कैंडल क्लोज नहीं करता लास्ट वाले लो के टॉप में एंड डाउन में, ठीक है, इसको भी मैं आपको चार्ट पे भी शो करके दिखा दूंगा तो अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो मार्केट ने यहाँ पे लिक्विडिटी वगैरह कलेक्ट की, देन अगेन मार्केट क्या हुआ, अप गया, देन मार्केट डाउन आया, ठीक है। अगेन मार्केट आपका अप गया एंड डाउन आया, ठीक है। अब ये जो रेड वाले सर्कल्स मैंने आपके बना रखे हैं ये है इंटरनल स्ट्रक्चर, ठीक है। अब इंटरनल और एक्सटर्नल क्या होता है ये भी मैं आपको यहीं पे क्लियर कर देता हूँ। जब भी आपका मार्केट inducement ले लेता है तो inducement लेने के बाद में ये पॉइंट हो गया आपका हाई कंफर्म, ठीक है। अब अपना लो कंफर्म नहीं है, लेकिन लो कंफर्म करने के लिए जो लास्ट वाला आपका पॉइंट होगा, जहां पर चोच का लास्ट पॉइंट होगा, वो आपका कंफर्म किया जाएगा, ठीक है। तो इसके बीच में अब मार्केट चाहे ऐसे जाए चाहे ऐसे जाए, कुछ भी करे मार्केट, हमें कोई मतलब नहीं है। हमारे पास दो सिनेरियो, या तो मार्केट इस लाइन को ब्रेक करे, ठीक है, या मार्केट इस लाइन को ब्रेक करे, ठीक है। ये दो सिनेरियो है मार्केट के पास, दोनों में से मार्केट जिसको भी पहले आ, करेगा देन उसको अपन यहाँ पे कैचअप कर लेंगे, राइट। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। तो ये जो रेड वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है ये पूरा का पूरा इंटरनल स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब आप जब 15 मिनट टाइम फ्रेम पे एंट्री प्लान कर रहे हैं तो आपको 15 मिनट टाइम फ्रेम पे सारी चीजें देखनी। अब मान लीजिए अगर ये आपका मार्केट कुछ इस तरीके से आ जाता तो ये आपका क्या होता, inducement हो जाता, बट ये इंटरनल स्ट्रक्चर में आपको ट्रैप नहीं होना है, ठीक है। ये 15 मिनट का इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में मैं समझा रहा हूँ, देन इसी को फिर वन आवर में अपन कंसीडर करेंगे, ठीक है। अब देखिए मार्केट यहाँ से क्या हुआ, अप गया, ठीक है। अब जाने के बाद क्या हुआ कि आपका जो मार्केट है उसने लेफ्ट तरफ की जो बना हुआ हाई था उसको ब्रेक कर दिया। जब भी आपका मार्केट जिस भी साइड में जाएगा, ठीक है, अगर अप जा रहा है तो लेफ्ट वाले अगर हाई को ब्रेक कर देता है आपका मार्केट तो वो आपका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर कहलाएगा, ये रियल आपका बॉस होगा, ठीक है। जैसे सेट फॉर्म में बॉस बोला जाता है, यानी कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि बॉस क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिखा भी हुआ है, ये सारी चीजें break of structure, OB, short form, तो आपको इजीली आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर जो है ये 15 मिनट टाइम फ्रेम की एक ऑर्डर ब्लॉक है। ऑर्डर ब्लॉक क्या चीज होती है ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। एक पॉइंट ऑफ टाइम ऐसा होता है, हाई टाइम फ्रेम पे बनता है, जहां पे क्या होता है कि कुछ चीजें देखी जाती है जिससे ऑर्डर ब्लॉक कंसीडर किया जाता है, ठीक है। तो मार्केट क्या हुआ कि जब भी इस हाइट से टैप करा, ठीक है, टैप करने के बाद नीचे आया, ठीक है। अगर ये मार्केट यहां तक आ जाता देन इस लो को ब्रेक कर देता तो ये हाई पॉइंट ये कंफर्म हो जाता अपना।
ठीक है। बट मार्केट ने क्या किया, यहाँ तक नहीं आया, मार्केट क्या हुआ, यहीं से शूट हो गया और मार्केट कहाँ जाके रुका, अपना 15 मिनट टाइम फ्रेम जो है उसके ऑर्डर ब्लॉक में जाके मार्केट यहाँ पे रुकता है, ठीक है। रुकने के बाद मार्केट अगेन हल्का सा डाउन आता है और पीछे वाले लो को ब्रेक कर देता है, ठीक है। देखिए जब भी आपका इल्यूजमेंट होगा, अगर वहां पर विक स्वीप हो रही है तो भी इल्यूजमेंट माना जाएगा, अगर वहां पे कैंडल क्लोज हो रही है तो भी आपका इल्यूजमेंट कंसीडर किया जाएगा, ठीक है। ये दोनों चीजें आप ध्यान रखना, कोई इशू नहीं है उसमें, ठीक है। अगली चीज, अब यहाँ पे क्या हुआ, जैसे ही मार्केट ने इल्यूजमेंट लिया, मार्केट आपका अपसाइड में गया, देन मार्केट डाउन आया, ठीक है, हल्का सा। फिर मार्केट क्या हुआ, अप गया एंड अगेन डाउन आया, ठीक है। मैं इसका थोड़ा सा कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको चीजें जो है क्लियर होती रहे, ठीक है। तो मार्केट क्या हुआ, यहाँ से डाउन आया, इसको थोड़ा और बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है। डाउन आने के बाद क्या हुआ, मार्केट अगेन अप जाने का ट्राई करता। अब देखिए यहाँ क्या हुआ है, तो ये जो सारा प्रोसेस मैंने आपको बताया था ये सेम क्या था, इंटरनल स्ट्रक्चर था आपका ये पूरा का पूरा, ठीक है। अब इंटरनल स्ट्रक्चर में जब भी आपका मार्केट शिफ्ट होता है तो उस टाइम पे क्या होता है कि इंटरनल स्ट्रक्चर की सारी चीज आपको समझनी है, क्योंकि जब ये हाई कंफर्म हो चुका तो अब एक ही सिनेरियो, या तो मार्केट इस बॉक्स को तोड़े या जो अपना लास्ट लो था ये वाला पॉइंट इसको तोड़े। इसके बीच में हमें नहीं पता क्या होगा, हम एंट्री प्लान करेंगे या तो मार्केट इस ऑर्डर ब्लॉक में आए यहाँ पे या इस ऑर्डर ब्लॉक में आए, ठीक है। बीच में कुछ भी हो कोई सेंस नहीं बनता, आपको एंट्री प्लान करके बस बैठ जाना है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा इंटरनल स्ट्रक्चर है, ठीक है। आगे देखिए, अब यहाँ पे क्या हुआ कि आपका जो मार्केट है इस ऑर्डर ब्लॉक के अंदर टैप करता। अब देखिए ये यहाँ पे पीछे वाला जो है 15 मिनट का एक ऑर्डर ब्लॉक है, ठीक है। 15 मिनट का एक ऑर्डर ब्लॉक है जिसको मार्केट ने यहाँ पे टैप किया। टैप करने के बाद क्या हुआ कि मार्केट यहाँ से हल्का सा ऊपर गया, देन मार्केट डाउन आया, ठीक है। मार्केट डाउन आने के बाद वापस ऊपर गया। अब यहाँ पे भी कुछ ना कुछ ऑर्डर ब्लॉक होगा छोटे टाइम फ्रेम पे। छोटे टाइम फ्रेम पे कैसे एंट्री लेते हैं अभी समझा दूंगा मैं आपको अभी, ठीक है। तो आपके मार्केट ने यहाँ क्या किया कि एंट्री लेने के बाद आपका मार्केट अप जाता है एंड डाउन आता है। फिर क्या हुआ, आपका मार्केट अप गया, अप जाने के बाद अगेन मार्केट डाउन आता है। अगर मार्केट यहाँ लो ब्रेक कर देता तो ये अपना इल्यूजमेंट हो जाता और ये अपना हाई कंफर्म हो जाता, बट मार्केट ने ऐसा कुछ भी सिनेरियो नहीं बनाया, ठीक है। <clears throat> देन मार्केट क्या हुआ, अगेन अप जाता है और लेफ्ट वाला जो हाई है उसको ब्रेक कर देता है, ठीक है, लेफ्ट वाले हाई को ब्रेक कर देता है। तो ये अगेन क्या हो गया, आपका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया। तो जब भी आपका ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होगा तो ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर ये इस टाइप में वी शेप में बनेगा। हो सकता है कभी ये कुछ इस तरीके से ये शेप डायरेक्ट ऐसे बन जाए, फिर ऐसे ऐसे करके जाए। तो जो सबसे डाउन पॉइंट रहेगा वो आपका होगा चोच, यानी कि चेंज ऑफ स्ट्रक्चर। इससे नीचे मार्केट जब भी ब्रेक करेगा, ठीक है, इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जब भी मार्केट आपका डाउन से ब्रेक करके कुछ इस तरह प्लान करेगा, देन यहाँ से आपको सेल प्लानिंग करनी है। उससे पहले आपको सेल साइड की एक भी एंट्री प्लानिंग नहीं करनी। अगर आप मार्केट के अगेंस्ट जाना चाहते हो तो वो आपकी इच्छा है फिर, बट मैं प्रीफर नहीं करता इन चीजों को, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि जब भी आपका मार्केट यहाँ से अप गया, मैंने बताया आपको, तो यहाँ पे मार्केट ने ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर दिया, नहीं बॉस। अब दो चीजें आपको मैं यहीं पे क्लियर कर देता हूँ, काफी अलग-अलग तरीके के लोग आपको मार्केट में पढ़ाते हैं, अलग-अलग चीजें मिलेंगी। देखो कई लोग इसको भी बॉस बोलेंगे, इसको भी बॉस बोलेंगे, इसको बॉस, बट मैं मानता हूँ रियल बॉस वही होगा जिसने इल्यूजमेंट लिया है, ठीक है। कैसे समझिए, यहां से मैं समझा रहा हूं, यहां से लेकर यहां तक का एक इंटरनल स्ट्रक्चर ड्रॉ करा। ये मार्केट ऐसे गया, डाउन आया, अप गया, डाउन आया, मार्केट अप गया, डाउन आया, अप गया, डाउन आया, अप गया, डाउन आया। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, इसने इल्यूजमेंट ले लिया, ठीक है, ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया। अब मार्केट यहां से ही जैसे ही मूव हुआ, अगर ये मार्केट जरा सा भी इसको क्लोज कर देती कैंडल, तो मैं इसको क्या मानता कि मेरी सेल साइड यहां से प्लान हो चुकी है, ठीक है, सेल साइड लिक्विडिटी है, ठीक है, सेल साइड लिक्विडिटी यहां से मेरी प्लान हो चुकी है। देन ये क्या होता है, क्योंकि यहाँ पर मार्केट ने इल्यूजमेंट ले रखा है ऑलरेडी, तो ये हाई कंफर्म हो गया। तो जब मार्केट ने हाई को ब्रेक कर दिया तो डेफिनेटली मार्केट हाई की तरफ ही प्लान करेगा। तो ये कुछ चीजें आपको समझनी है। ऑलरेडी इनके वीडियोज वगैरह मैंने चैनल पे डाले हुए, जहाँ के आप वहां से भी देख सकते हैं, काफी सारी अच्छी अच्छी चीजें डली हुई है, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, तो जैसे ही आपको मैंने बताया कि मार्केट यहाँ तक आपका पहुंच चुका है, यहाँ पे आने के बाद मार्केट ने दो चीजें की। सबसे पहले क्या हुआ, हल्का सा डाउन दिया। अब यहाँ पर कुछ लोगों ने अग्रेसिव एंट्री डाली होगी और उन्होंने स्टॉप लॉस यहाँ लगाए हुए, तो उनके स्टॉप लॉस मार्केट ने कलेक्ट कर ली। अब कई लोगों ने यहाँ सेल की प्लानिंग की होगी तो मार्केट ने डायरेक्ट शूट कर दिया, तो सेल की एंट्री भी खत्म। अब कई लोगों ने यहाँ पर एंट्री प्लान कर ली कि जल्दी जल्दी मार्केट जा रहा है एंट्री, तो यहाँ से मार्केट फिर डाउन गया, फिर एंट्री क्लोज। अब कई लोगों को लगा होगा यार इस बार तो गया, चलो इस बार नीचे आएगा, फिर वो उन्होंने सेल की एंट्री डाली क्योंकि इस लाइन से नीचे मार्केट आ रहा है, सपोर्ट रेजिस्टेंस वाला एरिया आप देखेंगे तो, तो यहाँ डाला, फिर अगेन मार्केट ने एसएल खा लिया। तो ये क्या होता है, ये ट्रैप का करने का एक तरीका होता है, ठीक है। बड़े बड़े इंस्टीट्यूशनल बैंकर्स वगैरह आपको क्या करते हैं, ट्रैप करते हैं अगर आपको एसएमसी नहीं आती है तो, ठीक है, ये आपको सीखनी पड़ेगी, ठीक है, इसके बिना आप कुछ नहीं कर पाएंगे, ठीक। तो यहाँ क्या हुआ कि आपका मार्केट हाई बनाया, देन हाई बनाने के बाद मार्केट अगेन एक ऑर्डर ब्लॉक में गया। ये 15 मिनट का एक ऑर्डर ब्लॉक है, ठीक है। अब आपको मैं एक चीज और क्लियर कर देता हूं, जब भी 15 मिनट का ऑर्डर ब्लॉक एफवीजी या पीवाई होगा तो वहां से मार्केट टैप करके नीचे आएगा। वो डिपेंड करता है कितना आएगा, वहां पर वो फर्स्ट ऑर्डर ब्लॉक है, सेकंड है, थर्ड है, कौन सा है, यानी कि रिसेंट वाला है या सबसे लास्ट वाला है, वो आपको कंसीडर करना पड़ेगा, ठीक है। वो डिपेंड उसी पे करता है कि मार्केट कितना डाउन जाएगा, अप जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि मार्केट अगेन डाउन आया, डाउन आने के बाद मार्केट ने क्या किया, लास्ट वाला जो लो था लेफ्ट की तरफ से, उस तरफ को मार्केट ने ब्रेक कर दिया, तो ये आपका इल्यूजमेंट कंफर्म हो गया और ये अपना हाई कंफर्म हो गया, ठीक है। अब मार्केट ने क्या किया, हल्का सा नीचे डाउन दिया, देन मार्केट अप गया।
फिर मार्केट ने डाउन दिया और मार्केट इस बार क्या हुआ कि यहाँ पे एक ऑर्डर ब्लॉक था, उस ऑर्डर ब्लॉक को मार्केट ने लिया ही नहीं। ऑर्डर ब्लॉक लिखा हुआ है मैंने और ये लिखा हुआ अनमिटिगेट। अनमिटिगेट का मतलब होता है एक ऐसा ऑर्डर ब्लॉक जिसमें मार्केट ने अभी तक कोई टैप वगैरह कुछ भी नहीं किया, उसे अनमिटिगेट ऑर्डर ब्लॉक कहते हैं। ये लिखा हुआ है मैंने यहाँ पे, ठीक है। तो अनमिटिगेट ऑर्डर ब्लॉक हो गया आपका ये। यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, लिक्विडिटी लेके ही मार्केट अपसाइड चले गया, कितनी अच्छी बात है। अब आपको लिक्विडिटी बेस अगर एंट्री आती है तो देन आप यहाँ से अच्छे से एक एंट्री पॉइंट देखते या कोई कैंडल स्टिक देखते, आप प्लान कर सकते थे, इतने बड़े मूव को आप छोड़ते नहीं, ठीक है। तो वो बहुत सारी चीजें होती है जिनको आपको जानना जरूरी होता है। तो इस तरीके से आपके मार्केट ने यहाँ पर कुछ चीजें की, ठीक है। आगे चलते हैं। अब यहाँ पे मार्केट ने क्या किया कि लिक्विडिटी लेने के बाद में आपका मार्केट यहाँ से अपसाइड गया। अब देखिए यहाँ पर इंड्यूसमेंट ले चुका, तो जब ये इसको ब्रेक करेगा तो ये भी आपका एक इंड्यूसमेंट हो गया, ठीक है। इंड्यूसमेंट लेने के बाद अब यहाँ पे भी एक ऑर्डर ब्लॉक होता कुछ ऐसा हो सकता है, यहाँ पे यहाँ से मार्केट लेके जा सकता है, या आप इसको ऐसे कह सकते हैं हेड एंड शोल्डर पैटर्न। ये सारी चीजें बहुत सी बनती है, आपको कंसीडर करना पड़ेगा कौन सी चीज कहाँ पे है, ठीक है। मार्केट यहाँ से क्या हुआ, अगेन यहाँ से शूट हुआ, ठीक है, और ये आपका हो गया अगेन बॉस, क्योंकि ये हाई पॉइंट था। हाई कैसे कंफर्म होगा, जब भी आपका मार्केट रिसेंट वाले लो पॉइंट को ले लेगा तो उसको इंड्यूसमेंट कहते हैं। जब भी इंड्यूसमेंट यानी कि आईडीएम होगा वो आपका हाई पॉइंट कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। आपको मैंने दो तीन बार बता दिया, आई होप आपको समझ में आ गया होगा, फिर भी कोई डाउट है तो बताइएगा जरूर, ठीक है। अब जब आपका इंड्यूसमेंट कंफर्म हो गया, ठीक है, अब मार्केट ने नेक्स्ट सिनेरियो क्या बनाया, देखिए मार्केट हाई गया लेकिन मार्केट अगेन यहाँ से डाउन आ गया, अब नहीं गया, यहाँ से वापस गिर गया मार्केट, ठीक है। गिरने के बाद मार्केट वापस अगेन खड़ा होता है, ट्राई करता है कि ऊपर जाऊं बट नहीं जाना चाहता। मार्केट मेकर्स वापस मार्केट को डाउन ले जाते हैं और डाउन ले जाते हैं तो इस बार क्या होता है, यहाँ पे जो होता है ये पॉइंट ऑफ टाइम पे यहाँ पे इंड्यूसमेंट होगा, जो कि मैं लिखना भूल गया, बता देता हूँ आपको। ये आपका इंड्यूसमेंट कंफर्म पॉइंट हो जाएगा, ठीक है, ये आपका इंड्यूसमेंट होगा यहाँ पे, ठीक है। तो मार्केट ने क्या किया कि यहाँ पे आपका जो इंड्यूसमेंट है वो मार्केट ने लिया ही नहीं। मैं इसको कर देता हूँ कंसीडर आईडीएम लॉक। तो यहाँ पे क्या होगा कि आपका इंड्यूसमेंट कंफर्म हो चुका है ये, ठीक है, क्योंकि रिसेंट वाला लो यही है, इससे पहले कोई लो वगैरह कुछ भी नहीं है। अब मार्केट ने इंड्यूसमेंट कंफर्म करने के बाद मार्केट अप जाता है, लेकिन वापिस यहाँ पे कोई ऑर्डर ब्लॉक, कोई एफवीजी, कोई पीवाई वगैरह कुछ खाली पड़ा होगा, उसको देन मार्केट टैप करता है, लिक्विडिटी लेता है, वापिस अगेन मार्केट क्या होता है डाउन साइड में शूट होता है, ठीक है। यहाँ तक आया, यहाँ तक आने के बाद मार्केट हल्का हल्का करेक्शन मार्केट करेगा, देन जाएगा। अब यहाँ पे मार्केट आ गया, अब देखिए यहाँ पे हुआ क्या है। अब मैंने आपको एक चीज बताई थी, अगर आपको याद हो तो, कि आपका मार्केट जब भी ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर करेगा तो ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर के अंदर यानी कि लेफ्ट से लेकर राइट के बीच का जो पूरा डाउन वी शेप बनेंगे हमेशा सारे के सारे, वी शेप के अंदर या एल शेप, कोई सा भी शेप आप देख लो, सिर्फ एक ही सिंगल है जो सबसे डाउन पॉइंट होगा, अगर उसको मार्केट तोड़ देता है तो आपका स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे क्या हुआ, स्ट्रक्चर चेंज हो गया, ठीक है, समझ गए होंगे आप, ठीक है। तो स्ट्रक्चर चेंज होने के बाद क्या हुआ कि मार्केट कहाँ जाके रुका, ये पीछे वाला जो एक ऑर्डर पेंडिंग ऑर्डर ब्लॉक था उसमें जाके रुका। तो अब ये उस टाइम पे तो अनमिटिगेट था, क्योंकि इस टाइम पे क्या हुआ था देखिए, क्योंकि ये जो मार्केट है ये पूरी तरह से नीचे नहीं आया था, इसको लेने आया ही नहीं था मार्केट, ठीक है। अगर इसको लेके जाता देन अच्छी बात होती, अनमिटिगेट नहीं रहता, ऑलरेडी मिटिगेट हो चुका होता। तो मिटिगेट और अनमिटिगेट आप समझ गए होंगे। मिटिगेट का मतलब होता है जिस ऑर्डर ब्लॉक में मार्केट आ चुका, जैसे ये ऑर्डर ब्लॉक मिटिगेट है, ये भी मिटिगेट है, ये भी मिटिगेट है, और यहाँ पे कुछ होगा तो मिटिगेट है। ये ऑर्डर ब्लॉक अगर अपन ऐसे कुछ बनाते हैं यहाँ पे, ठीक है, मार्केट इसको लेके हल्का सा ही गया हो, ये भी मिटिगेट हो जाएगा। तो इस तरह से मिटिगेट ऑर्डर ब्लॉक होते हैं, वो आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो उस टाइम तक ये था क्या था, अनमिटिगेट ऑर्डर ब्लॉक था जो मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है, ठीक है। अब मार्केट क्या होता है, अनमिटिगेट ऑर्डर ब्लॉक में आता है, ठीक है, हल्का सा ऊपर बाय साइड दिखाता है एंड टैप करता है, ठीक है। बट ये मार्केट कभी-कभी क्या करता है कि अनमिटिगेट जो ऑर्डर ब्लॉक बचा हुआ आता है, ठीक है, जो अनमिटिगेट ऑर्डर ब्लॉक बचे हुए होते हैं उनको लेने आता है, देन मार्केट डायरेक्ट शूट करता है, ठीक है। अब ये शूट करने के काफी सारे रीजंस होते हैं, हो सकता है ये न्यूज टाइम हो, ये लिखा हुआ है ग्रीन मतलब न्यूज टाइम, रेड मतलब यहाँ पे क्या होता है, रेड का मतलब है यहाँ पे इंटरनल स्ट्रक्चर की चीजें हैं, ये इंटरनल स्ट्रक्चर, और यहाँ पर डार्क ग्रीन ये वाला जो है इसका मतलब है एक्सटर्नल स्ट्रक्चर, समझ गए होंगे आप सारी चीजें, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि उस टाइम पे न्यूज टाइम था तो मार्केट हल्का सा आया, देन मार्केट ने शूट कर दिया। अब आपके अगेंस्ट मार्केट अगर शूट करता है और देन इस हाई को ब्रेक कर देता है तो उस पॉइंट को कहते हैं चोच फ्लिप। चोच फ्लिप क्यों कहा, क्योंकि यहाँ पर चोच नहीं होना चाहिए था, यहाँ से पूरा मार्केट फिसला है गलती से, इसलिए इसको चोच फ्लिप नाम रखा गया है, ठीक है। बाकी बहुत सारी कहानियां हैं, कोई क्या बोलता है कोई क्या बोलता है, आप अपने हिसाब से कुछ और नाम अगर इसका आप जानते हो तो अपने लिए रख लेना, बट मैं समझाने के लिए जो है जो मैंने पढ़ा है, जो मेरे को सिखाया गया है वही मैं आपको सिखा रहा हूँ, ठीक है, और ईजी वे में सिखा रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ सके, ठीक है। तो वो चीज हो गई। अब यहाँ पे मान लीजिए अगर ये मैं इसको बोल देता कि ये न्यूज टाइम नहीं है तो उस टाइम पे मार्केट हल्का सा कुछ आता, देन यहाँ पे जाता, कुछ इस तरीके से आपका डाउन का प्लानिंग करता मार्केट।
ठीक है। फिर यहाँ से आपका पूरा का पूरा डाउनफॉल स्टार्ट हो जाता, फिर आपको सारी एंट्री सेल साइड देखनी थी, ना कि बाई साइड, ठीक है। फिर बाई साइड को एंट्री प्लान ही नहीं करनी थी, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये स्ट्रक्चर बनता है। अब देखिए ये मैंने समझा दिया आपको किसमें कि इंटरनल स्ट्रक्चर 15 मिनट में। अब इसको 1 आवरली पे अपन कलेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले मार्केट क्या करता है, यहाँ पे ऐसे जाता है, ठीक है, यहाँ जाके टैप करता है मार्केट, टैप करने के बाद यहाँ आता है। अब ये इंटरनल स्ट्रक्चर कुछ नहीं बनाएंगे, आपका मार्केट डायरेक्टली क्या होता है, यहाँ पे सूट होता है, देन उसके बाद यहाँ पे सूट होता है, ठीक है। ये मैंने बना लिया, अब इसको मैं ऊपर उठा के रख लेता हूँ। ये मैंने बड़े टाइम फ्रेम पे बना लिया। अब आप खुद मार्किंग करेंगे इसकी। तो सबसे पहले क्या हुआ, देखिए आपका मार्केट अप गया, डाउन आया। अब हो सकता है इधर पीछे से अप ऐसे कुछ अप आ रहा हो, या हो सकता है नीचे से डाउन आ रहा हो। तो यहाँ पे कोई भी एक पॉइंट हो, उसका सपोर्ट, रेजिस्टेंस या डबल टॉप डबल बॉटम जो भी बोले उसको लेके मार्केट अप गया, देन मार्केट डाउन आया। फिर यहाँ पे ट्रिपल जो क्या बोलते हैं आप, triple bottom, triple bottom market ने यहाँ पे बनाया, देन अगेन मार्केट अप, ठीक है। इस बार क्या हुआ, ये आपका बॉस हो गया, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, क्योंकि मार्केट लगभग लिक्विडिटी लिया है यहाँ पे, ठीक है, ये इस तरह। देन मार्केट क्या हुआ, डाउन आया। अब यहाँ तक डाउन क्या हो सकता है यहाँ पे कोई ऑर्डर ब्लॉक हो, एफवीजी हो, फेयर वैल्यू गैप वगैरह लिया, देन आपका ये क्या हो गया, बॉस हो गया। मार्केट अगेन डाउन आए तो ये आपका inducement हो गया बड़े टाइम फ्रेम पे, और ये आपका ऑर्डर ब्लॉक पीवाई वगैरह हो गया, ठीक है। अब मैं आपको मेन गेम समझाता हूँ, मेन गेम क्या है इसमें। देखो वो जो स्ट्रक्चर मैंने पहले आपको बताया था, कौन सा वाला, पीछे वाला मैं समझा देता हूँ। ये स्ट्रक्चर यहां से लेकर इस पॉइंट से लेकर यहां तक मार्केट अप गया एंड डाउन आया, इसके बीच में चोज हो चुका है, यानी कि ये डाउन ट्रेंड यहां से स्टार्ट हो चुका था 15 मिनट टाइम फ्रेम पे। बट बड़े टाइम फ्रेम पे क्या हुआ अब समझो आप, मेन चीज यही है जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। ये देखिए यहाँ पे हुआ ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, अब इससे पहले कोई लो पॉइंट नहीं है, ये आपका हो गया inducement, ठीक है। अब जब मार्केट inducement ले लेता है तो inducement के जस्ट नीचे कुछ ना कुछ ऑर्डर ब्लॉक, एफवीजी कुछ बचा हुआ होता है, उसको मार्केट टैप करने आता है, देन अप जाता है। ये देखिए यहां से मार्केट आया, देन टैप किया, मार्केट बूम। बट बड़े टाइम फ्रेम की पिक्चर ये कहती है कि मार्केट अप है, लेकिन छोटे टाइम फ्रेम की पिक्चर ये कहती है कि मार्केट यहाँ से डाउन है। तो ये चीज आपको समझना बहुत जरूरी है। तो जब भी आप एंट्री प्लान करें तो कुछ चीजों को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। एंट्री प्लान करते टाइम कुछ चीजें आपको देखनी है। सबसे पहले आपको क्या-क्या करना है मैं आपको यहाँ पे कुछ पॉइंट्स बता देता हूँ। सबसे पहले आपको देखना है डे टाइम फ्रेम पे, ठीक है, कि डे वाले टाइम फ्रेम पे चार्ट का आखिरकार क्या सिनेरियो, मार्केट कैसे मूव हो रहा है, ठीक है। उसके बाद ठीक है, यहाँ पर वीकली बेसिस पे आपको देखना है, ठीक है। वीकली बेसिस पे देखने के बाद आपको टू जीरो फोर ओवर्स पे देखना है, ठीक है, दो घंटा चालीस मिनट पे, सॉरी चार घंटे पे आपको देखना है, ठीक है। इसके बाद आपको सिक्सटी मिनट पे ये सारा कुछ स्ट्रक्चर प्लान करना है, ठीक है। सिक्सटी मिनट पे अगर आप ये सारा कुछ स्ट्रक्चर वगैरह प्लान कर रहे हैं, देन उसके बाद में आपको फिफ्टीन मिनट पे ये सारी चीजें ड्रॉ करनी है, देन फाइव मिनट पे ड्रॉ करनी है, फिर आपको एंट्री प्लान करना। मैं डेफिनेटली कह रहा हूँ दस एंट्री में से आप आठ एंट्री पॉजिटिव लेके जाएंगे, राइट। आपको थोड़ा सा चीजों को समझना होगा, ठीक है। देन अगर आप इन चीजों को समझ के करते हो तभी आप प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो trading की तरफ जा पाएंगे। इसमें अदरवाइज प्रॉफिटेबिलिटी आपको दिखेगी नहीं, आपका प्रॉफिट पता नहीं कहाँ जा रहा है, आपको खुद को मालूम नहीं होगा। एक profitable ट्रेडर बनने के लिए सारी चीजों को समझना, देखना, जानना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जब आप करेंगे तभी आपको अच्छा लगेगा, तभी आप सारी चीजें सीख पाएंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा देन इसका जो नेक्स्ट पार्ट होगा उसमें मैं आपको ये सारी चीजें क्लियर कर दूंगा कि इसका जो चार्ट पे है वो कैसे अपन देख सकते हैं एंड चार्ट पे आप इन सारी चीजों को कैसे समझ सकते हैं। तो सेकंड पार्ट का जो लिंक है वो जल्दी आपको मिल जाएगा, जल्दी वो भी अपलोड हो जाएगा। Thank you so much everyone. Hello everyone, तो आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में अपन सेकंड पार्ट के बारे में डिस्कशन करेंगे, जिसमें मैंने लास्ट पार्ट में बताया था कि बेस्ट जो profitable स्ट्रेटजी वो कौन सी है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, बड़े टाइम फ्रेम पे चले जाएंगे। यहाँ पे अपन वन आवरली पे चलते हैं। वन आवरली पे चलने के बाद कुछ चीज़ों को अपन कंसीडर करेंगे, समझेंगे, ताकि आपको मार्केट इजी वे में समझ में आ सके, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, अब देखिए मैं सारा आपको स्ट्रक्चर्स बता देता हूँ कैसे कैसे काम करेंगे। तो इसको हटाते हैं अभी के लिए, ठीक है। आपको मैं स्ट्रक्चर मार्क करके भी दिखा सकता हूँ अगर आपको मैं, ठीक है। थोड़ा पीछे चलते हैं जहाँ पे अपन ने मार्किंग नहीं की हुई है, इजी वे में समझ में आ जाएगा। हाँ, यहीं से कर देते हैं डाउन, ठीक है। अब देखिए यहाँ से क्या है, मार्केट अपना पूरा का पूरा डाउन है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या हुआ कि मार्केट ने यहाँ क्या किया, इसका स्ट्रक्चर ब्रेक कर दिया, लेकिन ब्रेक नहीं किया, कैंडल ने विक मारी, यहाँ पे जाके इस कैंडल पे ब्रेक हुआ ये, ठीक है। बट इसको मैं डायरेक्टली आपको समझाने के लिए इसको रोटेशनल तरीके से बता देता हूँ, जिससे आपको समझ में आ जाए। यहाँ पे मेरा ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ इस पॉइंट ऑफ टाइम पे, ठीक है। मैं मार्किंग यहीं से करके दिखा देता हूँ डायरेक्ट ऐसे। ये मेरा हो गया बॉस, यानी कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, ठीक है। अब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है। तो इसके लिए कुछ चीजें हैं जो आपको देखना है, समझना है, जानना है। ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होने के बाद में आपको पहले ये चीज चेक करनी है कि ये तो हो गया डायरेक्टली, लेकिन जब भी अपन के मार्केट ने क्या inducement लिया यहाँ पे कहीं पे, inducement मतलब लास्ट पुल बैक कौन सा था अपना, लास्ट पुल बैक था ये पॉइंट।
क्या इस पॉइंट पे मार्केट कभी टैप किया? नहीं, अभी तक यहाँ तक तो टैप नहीं किया, इस पॉइंट ऑफ टाइम तक तो टैप नहीं किया इसके अंदर, तो ये अपना रियल बॉस नहीं है, यानी कि रियल ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर नहीं है। देन उसके बाद मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे इस पॉइंट ऑफ को ले लिया पूरी एंट्री के साथ में, तो ये अपना क्या हो गया, इल्यूजमेंट कंफर्म हो गया, ठीक है, इल्यूजमेंट कंफर्म हो गया। अब ये आपको मैं एक चीज क्लियर कर देता हूँ, अगर आपको आ, अभी तक ये नहीं पता कि पुल बैक क्या होता है, अपन हाई लो कैसे मार्क कर सकते हैं, तो उसके लिए एक वीडियो बना दूंगा, आप अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। इल्यूजमेंट, अब इल्यूजमेंट कंफर्म होने के बाद अगर मार्केट इस पॉइंट को तोड़ता है तो ये अपना ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होगा। तो मार्केट ने डेफिनेटली तोड़ा, बट किस पोजीशन पे आके, यहाँ पे आके तोड़ा, ठीक है। ये अपन यहीं से मार्किंग इसी तरीके से करना होगा ताकि समझ में आ जाए। तो ये क्या हो गया अपना बॉस, बॉस हो गया। अब बॉस हो गया तो इसमें ऑर्डर ब्लॉक कहाँ पे है, लिक्विडिटी कहाँ पे है, वो सारा देखना आना चाहिए। तो यहाँ पे कुछ भी नहीं बचा हुआ अपने पास में, कुछ भी जहां से अपन ट्रेड प्लान कर सकते हैं, ठीक है, सिवाय लिक्विडिटी। लिक्विडिटी इसने सारी मार्केट कैप्चर कर ली, सिर्फ ये लिक्विडिटी बची हुई यहाँ से यहाँ तक की, ये लिक्विडिटी पेंडिंग है बस, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से आप मार्क कर लो इसको, ये लिक्विडिटी एरिया पेंडिंग पड़ा हुआ है, जब भी मार्केट इसमें टैप करेगा अपन कुछ एंट्री वगैरह का कुछ का प्लान कर सकते हैं, बट मार्केट ने कभी टैप ही नहीं किया इसको, ठीक है, डायरेक्ट शूट हुआ। आगे देखो यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट आया डाउन, हल्का सा अपसाइड गया यहाँ पे, देन मार्केट डाउन आया, मार्केट अप गया, डाउन आया, अप गया। अब मार्केट ने यहाँ पे क्या, इस लो को ब्रेक कर दिया सिर्फ ओनली विक के माध्यम से, यानी ब्रेक मार्केट ने यहाँ पर क्या लगाई, विक लगा दी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा कि ये जो है आपका इल्यूजमेंट कंफर्म हो चुका है, ठीक है, इल्यूजमेंट कंफर्म हो गया। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये आपका इल्यूजमेंट कंफर्म, ठीक है, आईडीएम इल्यूजमेंट जैसे ही आपका कंफर्म होता है, देन उसके बाद में अपन यहाँ क्या करेंगे, इल्यूजमेंट कंफर्म होने के बाद में अगर आपका मार्केट, देखिए मैंने वी शेप वाला जो पॉइंट बताता ये देखिए यहां से लेकर आपका लो कौन सा बना, ये वाला पॉइंट है, सॉरी ये यहां तक मार्केट गया, ठीक है, यहां से धीरे धीरे डाउन आने लगा, ये आपको मालूम है। तो अब आपको एक चीज नोटिस करना है कि वी शेप में सबसे लो पॉइंट ये वाला है, अगर मार्केट इस पॉइंट को ब्रेक कर देता ब्रेक कर देता है तो अपना बॉस हो जाएगा, जो कि ऑलरेडी हो चुका है राइट तरीके से, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर राइट हो चुका। मार्केट क्या हुआ, बॉस हुआ। तो अब आपका ये पॉइंट बन गया चोज, यानी कि चेंज ऑफ स्ट्रक्चर, ठीक है, जो कि फेक चेंज ऑफ स्ट्रक्चर यहाँ पे बना था, ये मैं लिख देता हूं फिर भी, ठीक है। ये चोज आपका बन गया। यहाँ पे मार्केट ने क्या किया था, लिक्विडिटी कलेक्ट की ओनली, अगर मार्केट यहाँ पे कैंडल क्लोज कर देता तो मैं इसको रियल मानता, बट ये रियल नहीं है, क्योंकि आपके मार्केट को लो बनाने के लिए अपनी कैंडल क्लोज करके यहाँ पर प्रॉपर एक दिखाना होगा कि भाई मैं क्लोज कर रहा हूँ, मार्केट मूव जा रहा है, बट यहाँ पे लिक्विडिटी लेके ऊपर चले गए, तो यहाँ पे ये आपका inducement तो कंफर्म मान लेंगे, चलो अपन inducement तो मान लेते हैं, ठीक है, क्योंकि वो तो विक से भी कंसीडर किया जा सकता है। लेकिन एक प्रॉपर एंट्री प्लान करने के लिए आपको क्या होगा, यहाँ पर कैंडल क्लोज होना जरूरी। अगर ये रेड कैंडल यहाँ पे क्लोज हो जाती देन मैं इसको रियल मानता, ठीक है, बट मार्केट गया कोई दिक्कत नहीं, डाउन आया तो मार्केट ने यहाँ क्या किया, अगेन बॉस कर दिया, यानी कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, ठीक है, ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर मार्केट ने कर दिया और ये आपका हो गया हाई पॉइंट कंफर्म। जब भी मार्केट इसको तोड़ के अप जाएगा तो अप जाने के बाद क्या होगा कि आपका जो मार्केट है वो यहाँ से बाई साइड स्टार्ट कर देगा, ठीक है। और बट मार्केट ने ऐसा नहीं किया, आगे जा पे यहाँ पे लिक्विडिटी ली। अब लिक्विडिटी की इस टाइप की एंट्री कैसे लेते हैं, ये मैंने लास्ट जो मेरा लेटेस्ट वीडियो है उसके अंदर ही मैंने सारी चीजें डिस्क्लोज की हुई है, वो आप जाके देख लीजिए। अगर आपने नहीं देखा है तो आपके लिए बेटर एंट्री प्लान होगा वो, ठीक है। तो यहाँ से आप कैसे एंट्री प्लान करेंगे वो आपको प्रॉपर पता चल जाएगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारी चीजें समझ में आ रही होगी जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, ठीक है। मार्केट यहाँ से क्या हुआ, कुछ ये वी शेप में आया, देखिए अगेन इसको शूट किया, बट यहाँ पे इसने कैंडल क्लोज नहीं की। अगर मार्केट यहाँ पे कैंडल क्लोज कर देता देन मैं इसको कंसीडर करता कि यहाँ से मेरा मार्केट बाई जाएगा। लेकिन जब भी मार्केट ऐसे विक मार के नीचे आता है, सिर्फ सिंगल विक की बात कर रहा हूँ, जो फर्स्ट विक मारेगा आपके हाई टाइम फ्रेम पे, वहां से अगर विक मारता है तो देन यहाँ से आप सेल साइड प्लान कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए एक अच्छा खासा ऑर्डर ब्लॉक और एफवीजी पड़ा हुआ था, उसको टैप करके मार्केट अगेन बाई साइड जाना स्टार्ट किया, राइट। अब आपके पास ये पॉइंट ऑफ है, ये देखिए यहाँ पर ऑर्डर ब्लॉक है प्लस एफवीजी। अब मार्केट जब भी इन फ्यूचर यहाँ पे आएगा इसको डेफिनेटली टैप करने का ट्राई करेगा। अब वो कितने भी टाइम में आ सकता है। आया मार्केट यहाँ पे हल्का सा, इसके नीचे लिक्विडिटी ली, देन मार्केट ने अच्छा खासा सूट दिया। देखिए यहाँ पे ये इतना अच्छा खासा आपको यहाँ से मूव दिया लिक्विडिटी से, अप्रोक्सीमेटली आपको मार्केट ने यहाँ पे दिया छत्तीस पिप्स, थर्टी सिक्स पिप्स, ठीक है। तो आपको कलेक्ट करना आना चाहिए मार्केट से, मार्केट पैसा देने के लिए बैठा है, ठीक है। बट यहाँ से क्या हुआ, ये न्यूज आई, न्यूज टाइम पे अब लिक्विडिटी देखिए, ये आपकी जो फर्स्ट लिक्विडिटी इतनी बड़ी, अगर मार्केट यहाँ से डाउन आता ना, यहाँ से, तो मार्केट क्या करता, सिर्फ यहाँ से इतना बड़ा डाउनफॉल लेता, डाउन डाउन डाउन, जब जाके एक लिक्विडिटी कलेक्ट होती है आपके यहाँ पे। यानी कि लिक्विडिटी का मतलब है inducement लेता आपका, लिक्विडिटी फॉर्म inducement लेने के लिए मार्केट आप, बट मार्केट यहाँ पे आया ही नहीं, मार्केट यहाँ से डायरेक्ट अप जाने के लिए प्लानिंग कर ली, ठीक है। देन आपका मार्केट अच्छा खासा अप गया। बाकी यहाँ से मैंने बहुत सौ की सारे ऑलरेडी स्ट्रक्चर वगैरह ड्रॉ किए हुए, काफी अच्छे से मार्केट ने मोमेंटम दिया, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज बता देता हूँ हुआ क्या है आखिरकार। बड़े टाइम फ्रेम की अगर पिक्चर आप देखोगे तो ये देखिए, ये क्या हुआ आपका, ये जो पॉइंट है ये क्या होगा, ऑर्डर ब्लॉक। और फर्स्ट कैंडल से ले, फर्स्ट कैंडल का आप लो देखना और थर्ड कैंडल का हाई। तो फर्स्ट कैंडल का जो ग्रीन कैंडल है यहाँ पे, इसका लो तो ये वाला पॉइंट हो गया और थर्ड कैंडल का हाई पॉइंट ये हो गया। इसके बीच का जो गैप होता है उसको fair value gap कहते हैं। ये आपने अगर नहीं पढ़ा, मेरा वीडियोस वगैरह जाके देख लीजिए, वहां पे आपको डिटेल मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए क्या हुआ है, जस्ट वॉच एंड वेट। आपका market fix point of time पे आया और इतना लंबा मार्केट ने शूट दिया। देखिए यहाँ से मार्केट अप जाने का प्लान ही नहीं कर पा रहा अभी तक कि जाना कहाँ है मुझे आखिरकार। यहाँ से देखिए कितने बुरे तरीके से मार्केट गिरा है, इतना लंबा डाउनफॉल दिया है मार्केट ने। और कब से कब तक दिया है, ये 28 दिसंबर अप्रोक्स से डाउन हुआ था, आ, आज होने वाला है सोलह फेब, यानी कि लगभग लगभग मेरे को लगता है कि दो महीने का पूरा डाउन ट्रेंड चल रहा है मार्केट का अभी। और यह यहीं से स्टार्ट हो गया था अगर आपको पकड़ना आता है, राइट। तो ये चीजें आपको सीखनी है, उसके लिए प्रैक्टिस चाहिए। प्रैक्टिस के लिए काफी सारी चीजें आपको एनालाइज करनी होगी, देन तभी ये सारी चीजें पॉसिबल है, अदरवाइज कुछ भी पॉसिबल नहीं है। मैं पहले बता देता हूँ, प्रैक्टिस आपको अच्छे से करनी होगी, सारी चीजें आपको कंसीडर करना होगा, ओवरऑल कैसे मार्केट रन करेगा, मार्केट का सिनेरियो क्या है, मार्केट को कैसे रीड किया जाए, ये सारी चीजें आपको पढ़नी होगी। तो आई होप आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। मिलते हैं अपन जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much everyone.